नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Online Study With Dk में। दोस्तों आज का जो टॉपिक है लर्निंग डिसेबिलिटी, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सभी टेट एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, चाहे वो आपका CTET हो, UPTET हो, एच टेट हो, सब में क्वेश्चन आते हैं। एक एक पॉइंट्स को हम समझेंगे अच्छे से। सो डियर वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड subscribe कीजिए मेरे YouTube चैनल को। अनअकैडमी पर भी फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So now friends let's start. So कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पढ़ने, लिखने, मौखिक अभिव्यक्ति, शब्दों की वर्तनी करने, गणित एवं तर्क शक्ति को समझने आदि में अशक्त अथवा कमज़ोर होते हैं, प्रॉब्लम उनको आती है। तो इस प्रकार की जो अशक्तता है, डिसेबिलिटी है, उसको कहा जाता है अधिगम अशक्तता, मीन्स लर्निंग डिसेबिलिटी। कई प्रकार की होती है। पहली है मौखिक रूप से सीखने व भाषा संबंधी अशक्तता, जिसे कहा जाता है अफेजिया और डिस्फेजिया। नोट डाउन करते रहना, आगे हम इसकी डिस्क्रिप्शन देंगे आपको। पढ़ने की अशक्तता वो कहलाती है एलेक्सिया और डिसलेक्सिया। लेखन की अशक्तता वो है अग्रेफिया, अप्रेक्सिया, डिसग्राफिया, असोम्बोलिया एंड डिस्प्रेक्सिया। ये है लेखन की अशक्तता। शब्दों की वर्तनी संबंधी अशक्तता, तो इस प्रकार की जो अशक्तता है इसके कारण बालक वर्तनी में त्रुटियां करता है, वह शब्दों के विभिन्न अक्षरों को क्रम से नहीं लिख पाता एवं उसके स्थान बदल देता है, जैसे लड़की के स्थान पर लकड़ी एवं सरल के स्थान पर सलर लिखता है। ठीक है, अगला है गणित संबंधी समस्याएं, वो है डिस्कैलकुलिया कहलाती हैं। आगे है कुछ प्रमुख अधिगम अशक्तता, सम इंपॉर्टेंट लर्निंग डिसेबिलिटी। सबसे फर्स्ट जो है अफेजिया है, भाषा संबंधी है, मौखिक रूप से सीखने के संबंधित है ये। भाषा एवं संप्रेषण अधिगम अशक्तता को अफेजिया कहा जाता है, जिसमें बच्चे संप्रेषण नहीं कर पाते हैं, कम्युनिकेट नहीं कर पाते हैं वो। इससे पीड़ित छात्र मौखिक रूप से सीखने एवं अपने विचार, उसके जो थॉट्स हैं उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं, उसको कठिनाई महसूस होती है। ठीक है, कठिनाई का अनुभव करते हैं। सामान्यतः मस्तिष्क में किसी प्रकार की क्षति से यह विकार उत्पन्न होता है। मस्तिष्क में क्षति के कारण बातचीत करने में आंशिक या पूर्णतः अक्षमता को डिस्फेजिया कहा जाता है। अगला है अलेक्सिया, तो पिक्चर को आप देख सकते हो। मस्तिष्क में किसी प्रकार की क्षति के कारण पढ़ने में अक्षमता को एलेक्सिया कहा जाता है। इसे शब्द अंधता या पाठ्य अंधता या विजुअल अफेजिया भी कहा जाता है। यह एक्वायर्ड डिसलेक्सिया है। एलेक्सिया के कारण अफेजिया एवं डिसग्राफिया जैसी अधिगम अशक्तता होना भी संभव है, किंतु प्रत्येक स्थिति में यह संभव नहीं है। अगला है डिसलेक्सिया, तो डिसलेक्सिया की आप पिक्चर देख सकते हो, पठन विकार है ये। तो डिसलेक्सिया जो है एक व्यापक शब्द है जिसका संबंध पठन विकार से है, पढ़ने में जिनको प्रॉब्लम होती है। इस अधिगम अशक्तता में बालक को पढ़ने में कठिनाई होती है क्योंकि वह कई शब्दों के कुछ अक्षरों जैसे बी और डी, सा और वॉज, न्यूक्लियर और अनक्लियर में भी अंतर वो नहीं कर पाता है, उसको पढ़ने में प्रॉब्लम होती है। वो है डिसलेक्सिया से पीड़ित। अगला है अप्रेक्सिया। तो अपेक्षा जो है सेरेब्रम में क्षति के कारण यह एक ऐसा शारीरिक विकार है जिसके कारण व्यक्ति मांसपेशियां जो उसकी मसल्स हैं उसके संचालन से संबंधित सूक्ष्म गति कौशलों जैसे लिखने, टहलने, बोलने में निपुण नहीं हो पाता है। यह मस्तिष्क में क्षति के कारण होता है और अप्रेक्सिया का एक प्रकार है वो है डिस्प्रेक्सिया, ठीक है, जिसमें व्यक्ति मस्तिष्क में क्षति के कारण उसके जो सूक्ष्म गति कौशल है उनमें वो निपुण नहीं होता है और वो हाथ और आँख का मीन्स बैलेंस नहीं कर पाता है। आत, हाथ एवं आँख के बीच समन्वय एवं संतुलन स्थापित नहीं कर पाता। डिस्प्रेक्सिया तंत्रिका तंत्र संबंधी विकार है जिसे सेंसरी इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन डिसऑर्डर कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है डिसग्राफिया। तो ये लिखने से संबंधित है। डिसग्राफिया लिखने संबंधी अशक्तता को कहा जाता है, जिसमें आप पिक्चर में देख सकते हो। इससे या तो बच्चा ठीक से नहीं लिख पाता है अथवा उसकी लिखावट ठीक नहीं हो पाती। तो देख सकते हो पिक्चर में। सामान्यतः इसका कारण हाथ, हथेली या अंगुलियों संबंधी गड़बड़ियाँ होती हैं गड़बड़ियाँ होती हैं। इसके अतिरिक्त मस्तिष्क संबंधी कुछ गड़बड़ियों के कारण भी यह अधिगम अशक्तता संभव है। नेक्स्ट है डिस्कैलकुलिया। तो मैथ्स में जिनको प्रॉब्लम होती है, जैसे 45, 54 में अंतर नहीं कर पाते हैं या इनमें से बड़ा कौन सा है छोटा कौन सा है, तो मैथ्स रिलेटेड ये प्रॉब्लम होती है। और यह एक ऐसी अधिगम अशक्तता है जिसमें बच्चे गणित, अंक गणित को समझने में कठिनाई का अनुभव करते हैं जोड़ घटाव में। इसे न्यूमलेक्सिया भी कहा जाता है। डिस्कैलकुलिया कई प्रकार के होती हैं। ग्राफिकल डिस्कैलकुलिया याद रखना, लेक्सिकल डिस्कैलकुलिया, वर्बल डिस्कैलकुलिया, pragmatognostic dyscalculia, audiognostic dyscalculia, तो ये डिस्कैलकुलिया के प्रकार हैं। अगला है डिस्थीमिया। तो डिस्थीमिया में पिक्चर में आप देख सकते हो कोई पर्सन है वो सैड रहने लगता है, डिप्रेशन में रहने लगता है, डिप्रेस्ड रहने लगता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, डिस्थीमिया में गंभीर तनाव की इस अवस्था को कहा जाता है डिस्थीमिया। इस मनोविकार का प्रतिकूल प्रभाव बालक के अधिगम अधिगम पर पड़ता है, लर्निंग पर पड़ता है। अगर वो डिप्रेशन में रहने लगता है तो उसकी लर्निंग भी अच्छे से नहीं होती है। डिस्थीमिया की अवस्था में व्यक्ति की मन स्थिति, जो मन की स्थिति है, चित्तवृत्ति हमेशा निम्न रहती है, लो रहती है, उसको कुछ भी करने का मन नहीं करता, सैड वो रहता है। ओके, अगला है डिस्मॉर्फिया। तो एक ऐसा विकार है जिसमें व्यक्ति को यह भ्रम हो जाता है कि उसके शरीर के कुछ अंग बहुत छोटे या अपूर्ण है। वह अपने शरीर के विभिन्न अंगों की तुलना दूसरे लोगों से करने लगता है। इसका प्रतिकूल प्रभाव उसके अधिगम पर पड़ता है, लर्निंग पर पड़ता है, ठीक है। तो डियर ये थे जो लर्निंग डिसेबिलिटी इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड ही क्वेश्चन बनते हैं।
सो डियर वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड subscribe कीजिए मेरे YouTube channel को। टिल then bye bye, रब रखा, जय भोलेनाथ।